नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का, ये मेरे चैनल पे जो इयर ट्रेनिंग क्विज के वीडियोज अपलोड होते आये हैं, ये काफी हद तक पॉपिलर हुए हैं, इससे कई संगीत प्रेमियों ने लाब उठाया है, कई संगीत प्रेमियों ने useful suggestions भी दिये हुए हैं, मैं उनसे धन्यवाद कहना चाता हूँ, ये वीडियोज एक सीरीज में बनते आये हुए हैं, अब वक्त आया है, कोमल स्वरों पहचान करने में भी जो वीडियोज मदद कर सके, ऐसे वीडियोज अपलोड करना, तो आज से इन वीडियोज में आपको कोमल स्वर भी शामिल क किये जाएंगे, कोमल और शुद्ध स्वरों का अंतर समझने के लिए, पहले मैं आपको एक एक्सरसाइज सुनाता हूँ, जिसे आप ठीक तरह से सुनीगे, इस एक्सरसाइज में, मैं सा के साथ किसी और स्वर की जोड़ी लूँगा, लिकिन वो स्वर के दोनों स्वर लग में सा, रे शुद्ध लूँगा और तीसरे पैच में रे शुद्ध, रे कोमल और सा लूँगा, आपको समझ में आही जाएगा, तो सुनिए, इस एक्सरसाइज को मैं सफेग एक याने सी स्केल में कर रहा हूँ, इस स्केल को नाचरल स्केल कहा जाता है, और अपने इयर ट् इसके सारे सुर, इसी स्केल में दिये गए हैं, कोई भी अभ्यास करने से पहले, सा को ठीक तरह से लगाना जरूरी है, ये एक्सरसाइज सुनिए, ये रे कोमल है, ये रे शुद्ध है, अब गो, ये गो कोमल है, ये गो शुद्ध है, अब मौ, मौस्वर तीवर होता है, ये पहला शुद्ध है, ये तीवर है, अब पो, पो ना कोमल होता है, ना तीवर होता है, अब धो, ये कोमल धो है, ये शुद्ध धो है, अब नी, ये कोमल नी है, ये शुद्ध नी है, अब सा और तारस अब तक का सा, सा कभी कोमल नहीं होता, ना कभी तीवर होता है, सा, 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 ये हुए, रे, गभ, धा, नी, कोमल स्वर, और म, तीवर, आज से आप आओगे, ये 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 ट्रेनिंग क्विज वीडियो में, किसी कोमल स्वर को भी शामिल किया गया है, इन सुरों को पहचानने की कोशिश कीजिए, आपने तरक की, जरूर होगी, आज की साउंड फ्रीकेंसी मुवमेंट है, सारे गभ, गभ, इन सुरों पर, अब मुवमेंट पहचानी है, क्या आप मुवमेंट पहचान पाएं, ये मुवमेंट है, इस पैटर्न में दोनों ग़ लगे हैं, इस वीडियो के बारे में या संगीत अभ्यास के बारे में आपको कोई मुश्किल हो, तो आप मुझे कभी भी मेरे मोबाइल नंबर 88791-83901 पर फोन कर सकते हो, मैं आपके डाउट्स क्लियर करने की जरूर कोशिश करूँगा,